क्यों vicky kaushal पहुंचे हैं अमृतसर? क्या है फिल्म से जुड़ा गोल्डन टेम्पल जाने का मकसद? चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं reporter ji. Most awaited film Sam Bahadur के रिलीज होने से ठीक एक हफ्ते पहले एक्टर vicky kaushal और डायरेक्टर meghna gulzar आशीर्वाद लेने गोल्डन टेम्पल पहुंचे हैं। विकी ने Instagram पर गुरुवार को स्वर्ण मंदिर पर अपनी यात्रा की नई तस्वीरें साझा की है, जिसमें उन्होंने कैप्शन में लिखा, शुक्र, सब्र और सुकून। विकी, सान्या और मेघना इन दिनों अपनी फिल्म के प्रमोशन में व्यस्त हैं। तस्वीरों में विकी को सफेद कुर्ते पैजामा और केसरिया रंग का सिर ढका पहने हुए देखा जा सकता है। वहीं मेघना और सानिया ने एथनिक सूट पहना था। विकी द्वारा तस्वीरें पोस्ट किए जाने के तुरंत बाद प्रशंसकों ने कमेंट सेक्शन को लाल दिल से भर दिया है। meghna gulzar द्वारा निर्देशित इस फिल्म में vicky kaushal, sanya malhotra और fatima sana shaikh मुख्य भूमिका में हैं। फिल्म में विकी भारत के युद्ध नायक और पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ की भूमिका निभाते नजर आएंगे। विकी ने हाल ही में फिल्म के ट्रेलर का अनावरण किया, जिसमें अभिनेता को एक उग्र अवतार में दिखाया गया। दो मिनट चालीस सेकंड के ट्रेलर में विकी को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी सहित कई हाई प्रोफाइल नेताओं के खिलाफ मोर्चा संभालते हुए एक उग्र अवतार में दिखाया गया है। ट्रेलर के अंत में विक्की एक दमदार डायलॉग बोलते हैं और कहते हैं, आज के बाद कोई भी ऑफिसर या जवान मेरे लिखित ऑर्डर के बिना अपनी पोस्ट से पीछे नहीं हटेगा और मैं ऑर्डर कभी नहीं दूंगा। सैम बहादुर भारत के पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ के जीवन पर आधारित है। सेना में उनका करियर चार दशकों और पांच युद्धों तक फैला रहा। वह फील्ड मार्शल के पद पर पोस्ट होने वाले पहले भारतीय सेना अधिकारी थे और उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में जीत का नेतृत्व किया, जिसके कारण बांग्लादेश का निर्माण हुआ। यह फिल्म एक दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।